अयोध्या में बाईस जनवरी को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का भव्य कार्यक्रम होने वाला है, जिसे लेकर पूरे देश में खुशी का माहौल है। वहीं राम मंदिर को लेकर विपक्ष यानी कांग्रेस और samajwadiparty की ओर से बयानबाजी और प्राण प्रतिष्ठा में शामिल न होने की बातें सामने आई है। अब इसे लेकर सुबह सपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने सीधे सपा, कांग्रेस और बसपा पर हमला किया है। राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में विपक्ष के न शामिल होने के सवाल पर उन्होंने कहा है कि विपक्ष के दिल में, मन में, घर में राम है, वो पूजा पाठ करते हैं। उन्होंने सपा, कांग्रेस, बसपा का नाम लेते हुए कहा कि इन लोगों के दिमाग में है कि हम वहां जाएंगे तो मुसलमान नाराज हो जाएगा।
विपक्ष के मन में, दिल में, घर में राम है, भगवान है, वो पूजा पाठ करते हैं। सिर्फ राजनीति की वजह से सपा और कांग्रेस, बसपा जैसे इन लोगों के दिमाग में कि अगर हम वहाँ जाएंगे तो मुसलमान नाराज हो जाएगा, इस नाते वो इस तरह की अनर्गल बयानबाजी करें। सच्चाई तो यही है। अब सिर्फ पॉलिटिकल होने की वजह से कि हमारा राजनीति में नुकसान ना हो, हम बीजेपी के साथ सुर में सुर कैसे मिलावें, जाएंगे ना। जैसा कि सपा के मुखिया अखिलेश जी का बयान आया कि हम पंद्रह के बाईस के बाद जाएंगे, मतलब आस्था है। कांग्रेस अभी पंद्रह तारीख को आस्था है, तो वो सिर्फ राजनीति की वजह से लोग बाईस को इग्नोर कर रहे हैं।
आगे लोकसभा चुनाव पर बात करते हुए ओपी राजभर ने सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव और उनके पीडीए पर निशाना साधा। उन्होंने पिछड़ों, दलितों का हक लूटने का आरोप लगाया। राजभर ने अंबेडकर नगर में सपा के जिला अध्यक्ष का वाक्य बताते हुए अखिलेश को सुनाया है।
जब सरकार थी तो पीडीए तो याद नहीं आया, पिछड़ों का हक लूटा, दलितों का हक लूटा। अभी एक नई बात बता दूं, अंबेडकर नगर का एक शेड्यूल कास्ट का व्यक्ति को samajwadiparty के जिलाध्यक्ष ने बहुत बुरी तरह मारा। वहां के पांचों विधायकों ने समझौता कराया कि जो लात खाया कि उसी को समझा रहे हैं कि मान जाओ। फिर वो मामला आया अखिलेश जी के यहाँ। अखिलेश जी ने अपनी जाति का पक्ष लेते हुए उस दलित के साथ अन्याय किया। वो कहा कि नहीं, हम मुकदमा लिखाएंगे। गया, फिर वो मुकदमा लिखवाया तो इन्होंने राष्ट्रीय महासचिव है वो उनकी पार्टी का, उसका उन्होंने उसको पार्टी से निष्कासित कर दिया। यही है पीडीए कि जाति छीन करके उनकी जाति का मारे तो उसको बचाएंगे और जो लात खाया है उसके साथ अन्याय करेंगे।
वहीं ओपी राजभर से शिवपाल के उस बयान पर भी सवाल पूछा गया जिसमें सपा महासचिव ने कार सेवकों पर गोली चलाने को सही ठहराया था। इस सवाल पर सुबह सपा अध्यक्ष ओपी राजभर बचते नजर आए। उन्होंने इसका कोई जवाब नहीं दिया।
अब अखिलेश यादव तक जब राजभर का ये बयान पहुंचेगा तब देखना दिलचस्प होगा कि सपा अध्यक्ष राजभर के बयानों का जवाब किस अंदाज में वो देते हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।